रिमोट सेंसिंग तकनीक हिमालय ग्लेशियर और ग्लेशियर में बन रही झीलों के अध्ययन में कारगर साबित हो सकती है। रुड़की में भारतीय जल विज्ञान संस्थान के वैज्ञानिक डॉक्टर संजय जैन का कहना है कि पिछले कुछ वर्षों के अध्ययन में ये स्पष्ट हुआ है कि ग्लोबल वार्मिंग का असर हिमालय क्षेत्र पर पड़ा है। इसके चलते ग्लेशियर सिकुड़ रहे हैं। रिमोट सेंसिंग तकनीक के इस्तेमाल से वहां हो रहे बदलावों पर ज्यादा बेहतर नजर रखी जा सकती है, जिससे प्राकृतिक आपदा की स्थिति में होने वाले नुकसान को कम किया जा सके।
रिमोट सेंसिंग से हम लेक की इन्वेंट्री सबसे पहले बनाएँ, जितनी भी लेक हैं, जितनी भी झीलें हैं हिमालय क्षेत्र में, उनका सबका चित्रण हो, उनको चिन्हित किया जाए। उसके बाद सबसे जरूरी है कि उनमें से कौन सी लेक ऐसी है जो कि आने वाले समय में जिसके टूटने या फटने की संभावना है, उसके कुछ क्राइटेरिया हैं। तो उन क्राइटेरिया की बेसिस पे हम ये आ, कर सकते हैं कि कौन सी लेक आने वाले समय में टूट सकती है। अगर वो टूटती है तो उससे बहाव क्षेत्र कितना होगा, उससे निचले वाले क्षेत्र में कितना जलमग्न होगा, वो क्षेत्र का अगर हम आकलन कर, करने से लोगों को वहां पहले से सूचित कर दें तो उस क्षेत्र में कम से कम हम इस तरह का करें कि प्लानिंग आगे ऐसी हो कि वहां पे कोई डेवलपमेंट ना हो।